आपको सफलता दिलाने वाले प्लेटफॉर्म Safalta Ka Adda पर आपका स्वागत है। आज है 13 सितंबर 2022। आइए देखते हैं आज की Current Affairs का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षा विभागों का विलय किसने किया है? क्या प्राथमिक एवं माध्यमिक शिक्षा विभागों का विलय किसने किया है? यानी कि प्राथमिक जो विभाग है शिक्षा विभाग और जो माध्यमिक शिक्षा विभाग है उन दोनों का विलय कर दिया है, उन दोनों को एक जगह जोड़ दिया है, एक जगह मर्ज कर दिया है। ये किसने किया है? प्रारंभिक होता है यानी कि प्राथमिक जो कक्षा 1 से 5 तक होता है और जो माध्यमिक होता है वो होता है 6 से 8 तक जो होता है कक्षा। तो अब ये जो दोनों विभाग थे, दोनों डिपार्टमेंट थे, इनका विलय कर दिया है असम ने। किसने किया है? असम ने इन दोनों का विलय कर दिया है। अब असम राज्य की अगर आपसे बात करें तो असम की कैपिटल दिसपुर है। क्या असम की राजधानी दिसपुर है? हेमंता बिस्वा शर्मा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, यानी कि चीफ मिनिस्टर ऑफ असम है कौन? हेमंता बिस्वा शर्मा। अगर राज्यपाल की बात करें यानी कि गवर्नर ऑफ असम कौन है तो वह है जगदीश मुखी। कौन है? जगदीश मुखी। इसी प्रश्न के अंदर हमें दो विकल्प और दिए गए हैं, उत्तर प्रदेश और राजस्थान। ये भी परीक्षा के लिहाज से यानी कि उत्तर प्रदेश और राजस्थान से परीक्षा के लिहाज से क्या पूछा जा सकता है या फिर पहले क्या पूछा गया है, संभावित प्रश्न कौन कौन से हैं, उनके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ की कैपिटल यानी कि राजधानी लखनऊ है। मुख्यमंत्री हैं यहाँ के योगी आदित्यनाथ। राज्यपाल हैं यहाँ की आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल के बारे में एक बात और आपको याद रखनी है, आनंदीबेन पटेल एक्स सीएम है, यानी कि पहले मुख्यमंत्री रही हैं, गुजरात की सीएम रही हैं ये। साथ ही साथ एक और बात याद रखनी है, उत्तर प्रदेश के अंदर अगर हम बात करें किस राजनीतिक दल की सरकार है तो यहाँ पर बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। योगी आदित्यनाथ भी बीजेपी से ही हैं। अब बात करते हैं यूपी की राजधानी लखनऊ के बारे में कि लखनऊ से दो तीन क्वेश्चन परीक्षाओं के अंदर हमेशा पूछे जाते हैं, पहले भी क्वेश्चन ये पूछे जाते रहे हैं। एक क्वेश्चन बड़ा प्रमुख है, बड़ा चर्चित भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि नवाबों का शहर किसे कहा जाता है, तो आपको नाम याद रखना है, नवाबों का शहर कहा जाता है लखनऊ को। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि लखनऊ कौन सी नदी के किनारे स्थित है, तो आपको याद रखना है लखनऊ गोमती नदी के किनारे स्थित है। कौन सी नदी के? गोमती नदी के किनारे स्थित है लखनऊ। अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प क्या है, राजकीय वृक्ष क्या है, इन सब बातों के बारे में। उत्तर प्रदेश का राजकीय वृक्ष है अशोक, राजकीय पुष्प है यहाँ का पलाश, राजकीय पक्षी है सारस या फिर क्रौच। सारस या फिर क्रौच यानी कि पक्षी एक ही है, आप इसे सारस भी कह सकते हैं, क्रौच भी कह सकते हैं, ये कह सकते हैं कि इसके नाम दो हैं। सारस क्रौच क्या है, यहाँ का राजकीय पक्षी है। और राजकीय पशु की अगर बात करें कि उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु क्या है, तो उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा। अब बात कर लेते हैं इसी के अंदर हमें एक और विकल्प दिया गया है राजस्थान। राजस्थान की बात करें तो यहाँ की कैपिटल जयपुर है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं। राजस्थान के अंदर आईएनसी यानी कि Indian National Congress, Congress party की सरकार है और अशोक गहलोत भी इससे ही हैं। अगर बात करें यहाँ के गवर्नर कौन है यानी कि राज्यपाल कौन है राजस्थान के, तो वह है कलराज मिश्र। कौन है? कलराज मिश्र। राजस्थान से आपको एक बात और याद रखनी है, राजस्थान अपनी सीमा साझा करता है पाकिस्तान के साथ में, यानी कि अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि राजस्थान अपनी सीमा किस देश के साथ साझा करता है, तो पाकिस्तान के साथ अपनी सीमा साझा करता है। पाकिस्तान की कैपिटल की बात करें तो वो इस्लामाबाद है और पाकिस्तान की करेंसी है पाकिस्तानी रुपया। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री हैं शहबाज शरीफ। पाकिस्तान की अगर बात करें प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान कौन है, यानी कि राष्ट्रपति, तो वह है आरिफ अलवी। इसी तरह उत्तर प्रदेश की अगर बात करें, उत्तर प्रदेश से एक और क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि उत्तर प्रदेश किस देश के साथ अपनी सीमा साझा करता है, तो उत्तर प्रदेश नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा करता है। नेपाल की बात करें तो नेपाल की कैपिटल है काठमांडू, यानी कि राजधानी है। और यहाँ की अगर प्रेसिडेंट की बात करें कि प्रेसिडेंट ऑफ नेपाल यानी कि राष्ट्रपति कौन है, तो वह है विद्या देवी भंडारी। और यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं यानी कि प्राइम मिनिस्टर हैं नेपाल के, वह हैं शेर बहादुर देउबा। कौन है? शेर बहादुर देउबा। नेपाल की करेंसी की बात करें तो वह है नेपाली रुपया। क्या है? नेपाली रुपया। यहाँ से आपके बहुत सारे क्वेश्चन क्लियर हुए होंगे, काफ़ी आपका जीके यहाँ से स्टैटिक जीके भी जो है वो भी यहाँ से कवर हुआ, काफ़ी मजबूत हुआ। इसीलिए करंट से जो स्टूडेंट जुड़े रहते हैं वो किसी परीक्षा के अंदर मार नहीं खाते, उनको हर परीक्षा के अंदर सफलता निश्चित रूप से मिलती है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, Meghalaya resident safety and security act portal किसने लॉन्च किया है? क्या Meghalaya resident safety and security act portal launch किया है मेघालय ने? किसने किया है? मेघालय गवर्नमेंट ने किया है। मेघालय की बात करें तो यहाँ की कैपिटल शिलोंग है। यहाँ के सीएम यानी कि मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा है। कौन है? कॉनराड संगमा। सत्यपाल मलिक हैं यहाँ के राज्यपाल। कौन है? गवर्नर ऑफ मेघालय है सत्यपाल मलिक। इसी प्रश्न के अंदर हमें दो विकल्प और दिए गए हैं, ओडिशा और कर्नाटक। थोड़ा सा इनके बारे में भी जानते हैं जो परीक्षा के लिहाज से उपयोगी है। ओडिशा की बात करें, ओडिशा की कैपिटल है भुवनेश्वर। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक और राज्यपाल हैं ओडिशा के गणेशी लाल। कौन? ओडिशा के गवर्नर हैं गणेशी लाल। अब बात कर्नाटक की करें तो कर्नाटक की कैपिटल बेंगलुरु है यानी कि राजधानी। मुख्यमंत्री हैं बसवराज बोम्मई यानी कि चीफ मिनिस्टर। अगर बात करें कि कर्नाटक के जो राज्यपाल हैं वो कौन है? थावरचंद गहलोत। थावरचंद गहलोत राज्यपाल हैं और गवर्नर हैं थावरचंद गहलोत राज्यपाल हैं और बसवराज बोम्मई हैं सीएम यानी कि चीफ मिनिस्टर यानी कि मुख्यमंत्री। अगला क्वेश्चन है हमारा, राज्य के किसानों को एक विशिष्ट फार्म आईडी कौन प्रदान करेगा? तो राज्य के जो किसान हैं उनको एक विशिष्ट फार्म आईडी प्रदान करेगा उत्तर प्रदेश सरकार। उत्तर प्रदेश सरकार ने घोषणा की है कि जो उनके यानी कि उत्तर प्रदेश के जो किसान हैं उनको एक विशेष प्रकार की आईडी दी जाएगी। ये किसानों के लिए यानी किसानों के ही हित में है, ये उत्तर प्रदेश सरकार ने घोषणा की है। अगर बात करें यहाँ पर उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश के बारे में हम भी ऊपर विस्तार से पढ़कर आए हैं, तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश के बारे में और ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। अन्य विकल्प कर्नाटक की बात करें, इसके बारे में ऊपर अभी पढ़कर आए हैं हम। बेंगलुरु कैपिटल है और बसवराज बोम्मई यहाँ के क्या है, मुख्यमंत्री हैं और यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो हैं थावरचंद गहलोत। राजस्थान के बारे में भी हमने ऊपर पढ़ा है। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारा, दिसंबर 2022 में सिक्किम कौन सी बार रणजी मैचों की मेज़बानी करेगा? क्या दिसंबर 2022 में यानी कि जो आने वाला दिसंबर है इसी साल का, उसके अंदर सिक्किम कौन सी बार रणजी मैचों की मेज़बानी करेगा? तो ये फर्स्ट टाइम करेगा, यानी कि पहली बार सिक्किम 2022 में रणजी मैचों की मेज़बानी करेगा। अब बात अगर आपसे सिक्किम की करें तो सिक्किम की कैपिटल गंगटोक है। सिक्किम के मुख्यमंत्री हैं प्रेम सिंह तमांग। कौन है? प्रेम सिंह तमांग सिक्किम के मुख्यमंत्री हैं। गंगा प्रसाद यहाँ के राज्यपाल हैं। कौन है? गंगा प्रसाद राज्यपाल हैं और राजधानी गंगटोक है। मुख्यमंत्री हैं प्रेम सिंह तमांग। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने दो और नए जिलों का उद्घाटन किया है। तो ये कौन से राज्य के सीएम हैं जिन्होंने दो और न्यू डिस्ट्रिक्ट अपने राज्य में अपने स्टेट में बनाए हैं, उनका उद्घाटन किया है? तो ये छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने दो और नए यानी कि नवसर्जित जनपदों का उद्घाटन किया है। अगर बात छत्तीसगढ़ की करें तो छत्तीसगढ़ की कैपिटल रायपुर है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल हैं। छत्तीसगढ़ की अगर बात करें गवर्नर कौन है यानी कि राज्यपाल, वो हैं अनुसुईया उइके। कौन है? अनुसुईया उइके। तो ये बात हुई छत्तीसगढ़ की। यहाँ पर दो और नए जिले बनाए गए हैं। कुछ दिन पहले यहाँ पर तीन नए जिलों का निर्माण किया गया था। अगर बात करें कि राजस्थान यहाँ पर टोटल कितने डिस्ट्रिक्ट हो गए हैं पूरे, अगर डिस्ट्रिक्ट पूछे जाए तो तैंतीस जिले छत्तीसगढ़ में हो गए हैं। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। लेकिन उससे पहले इसी प्रश्न के अंदर पंजाब और राजस्थान दो विकल्प मिले हैं, इनके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। पंजाब की बात करें तो पंजाब की कैपिटल चंडीगढ़ है। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान है। इस राज्य के अंदर अगर बात करें किसकी सरकार है तो वो आपकी सरकार है, आपकी नहीं यानी कि आम आदमी पार्टी की, जिसके अरविंद केजरीवाल मुखिया हैं। अब भगवंत मान भी आपसे ही हैं यानी कि आम आदमी पार्टी से, और ये सीएम हैं पंजाब के। बनवारी लाल पुरोहित हैं राज्यपाल। कहाँ के राज्यपाल हैं बनवारी लाल पुरोहित? तो ये राज्यपाल हैं पंजाब के। अगर बात यहाँ पर चंडीगढ़ की करें तो चंडीगढ़ से आपको याद रखना है, चंडीगढ़ अपने आप में एक केंद्र शासित प्रदेश भी है और चंडीगढ़ हरियाणा और पंजाब दोनों की राजधानी भी है। तो ये बात आपको याद रखनी है। पंजाब की भी आपको पंजाब से भी याद रखना है, पंजाब भी पाकिस्तान के साथ अपनी सीमा साझा करता है। आगे बढ़ते हैं, राजस्थान यहाँ पर भी विकल्प में, लेकिन राजस्थान के बारे में ऊपर पढ़कर आ चुके हैं, इसलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर वैसे लिखा हुआ है, आप एक बार और देखना चाहें तो देख सकते हैं। कैपिटल जयपुर है, अशोक गहलोत मुख्यमंत्री हैं और कलराज मिश्र यहाँ के राज्यपाल हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, सशस्त्र बलों के लिए नवीकरणीय ऊर्जा आपूर्ति कौन करेगा? तो जो सशस्त्र बल हैं उनके लिए नवीकरणीय ऊर्जा आपूर्ति करेगा एनटीपीसी। कौन करेगा? एनटीपीसी करेगा। एनटीपीसी के अगर आपसे बात करें तो एनटीपीसी यानी कि इसका पूरा नाम क्या है? इसका पूरा नाम है नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन। क्या? नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन इसका पूरा नाम है। इसकी स्थापना सात नवंबर उन्नीस सौ पचहत्तर को हुई थी। कब? सात नवंबर उन्नीस सौ पचहत्तर को एनटीपीसी की स्थापना हुई थी। इसके हेडक्वार्टर की बात करें यानी कि एनटीपीसी का मुख्यालय कहाँ पर है तो वो नई दिल्ली में है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारा, सीजेआई के रूप में सबसे कम कार्यकाल वाले जज के एन सिंह का निधन हुआ है। ये कुल कितने दिन सीजेआई रहे थे? सीजेआई का मतलब होता है chief justice chief justice of India यानी कि सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश। सीजेआई के रूप में सबसे कम कार्यकाल वाले जज के एन सिंह मात्र अट्ठारह दिन ही सीजेआई के पद पर रहे थे। ये बात आपको याद रखनी है, इनका निधन हो गया है। अगर बात करें कब रहे थे सीजेआई तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे में सीजी सीजेआई रहे थे। अगला क्वेश्चन है हमारा, तनिकेला भरणी को लोकनायक फाउंडेशन साहित्य पुरस्कार मिला है, यह कौन है? तो तनिकेला भरणी, इनको लोकनायक फाउंडेशन साहित्य पुरस्कार मिला है। ये एक तेलुगु अभिनेता हैं। कौन है? तेलुगु अभिनेता हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, यूएस ओपन महिला एकल खिताब किसने जीता है? तो यूएस ओपन महिला एकल खिताब ईगा स्वीतेक ने जीता है। किसने?
इगा स्वियातेक ने ये यूएस ओपन महिला एकल खिताब जीता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रपति ने जम्मू कश्मीर से किसे राज्यसभा के लिए मनोनीत किया है? तो जम्मू कश्मीर से राज्यसभा के लिए मनोनीत किया है किसने? राष्ट्रपति ने जम्मू कश्मीर से मनोनीत किया है गुलाम अली को। किसे क्या है? गुलाम अली को। ये पहले मुस्लिम गुर्जर बन गए हैं जम्मू कश्मीर के, जिनको राज्यसभा के लिए मनोनीत किया है राष्ट्रपति के द्वारा। अब बात यहाँ पर करते हैं जम्मू कश्मीर के बारे में। जम्मू कश्मीर एक केंद्र शासित प्रदेश है। जम्मू कश्मीर की अगर बात करें, इसकी दो कैपिटल हैं। जम्मू की अगर बात करें तो नवंबर से अप्रैल तक रहती है, यानी कि ये राजधानी रहती है इसकी शीत में, कब? यानी कि सर्दियों में। और अगर बात करें गर्मियों में राजधानी क्या रहती है, यानी ग्रीष्म में, तो वो रहती है मई से अक्टूबर तक श्रीनगर। तो दो राजधानियाँ हैं, जम्मू नवंबर से अप्रैल तक रहती है, मई से अक्टूबर तक यहाँ की राजधानी श्रीनगर रहती है। अब जम्मू कश्मीर एक केंद्र शासित प्रदेश है, तो यहाँ पर एलजी की नियुक्ति होती है, यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर की, यानी कि उपराज्यपाल की। तो यहाँ के उपराज्यपाल हैं मनोज सिन्हा। कौन है? मनोज सिन्हा यहाँ के उपराज्यपाल हैं। अन्य विकल्पों की बात करें तो महबूबा मुफ्ती, ये पूर्व सीएम रह चुकी हैं जम्मू कश्मीर की, और गुलाम नबी आज़ाद भी पहले मुख्यमंत्री रहे हैं। हाल ही में चर्चा में रहे थे जब इन्होंने कांग्रेस पार्टी छोड़ी थी। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारा, केंद्र सरकार ने दिल्ली एमसीडी में वार्डों की अधिकतम संख्या कितनी निर्धारित की है? क्या केंद्र सरकार ने दिल्ली एमसीडी में वार्डों की जो अधिकतम संख्या निर्धारित की है वो की है 250। कितनी? 250। नगर निकायों की अगर बात करें, पहले जो दिल्ली के अंदर एमसीडी थी वो तीन थी, यानी कि एक प्रकार से आप कह सकते हैं जो नगर निगम होते हैं, क्या जो नगर निगम होते हैं वो तीन थे, लेकिन अभी कुछ दिनों पहले यानी कुछ महीनों पहले केंद्र सरकार ने इन तीनों को, इनका भी एक प्रकार से विलय कह के, विलय कर इनको एक तीनों की जगह इकट्ठा करके सम्मिलित करके इनको एक कर दिया, यानी कि पूरी दिल्ली के अंदर एक एमसीडी होगी, यानी कि एक नगर निगम होगा। इसके अंदर वार्ड, वार्डों की जो संख्या होगी वो अधिकतम 250 ये निर्धारित की गई है केंद्र सरकार की ओर से। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारा, एमडीएल ने प्रोजेक्ट सत्रह ए तारागिरी का कौन सा स्टील्थ फ्रिगेट लॉन्च किया है? एमडीएल ने सत्रह ए तारागिरी का कौन सा स्टील्थ फ्रिगेट लॉन्च किया है? तो ये क्या है? तीसरा। कौन सा क्या है? तीसरा क्या है। अगर बात करें एमडीएल का पूरा नाम क्या है, तो इसका पूरा नाम है Mazagon dock ship builders limited. क्या? Mazagon dock ship builders limited. अगला क्वेश्चन है हमारा, दो दिवसीय राष्ट्रीय रक्षा कॉन्क्लेव कहाँ शुरू हुआ है? तो दो दिवसीय राष्ट्रीय रक्षा कॉन्क्लेव शुरू हुआ है कोटा में। कहाँ पर शुरू हुआ है? कोटा में शुरू हुआ है। कोटा कहाँ पर है? राजस्थान में। ये बात आपको याद रखनी है। यहाँ पर जो विकल्प दिए गए हैं ये भी राजस्थान के अंदर ही, राजस्थान के अन्य शहर और अन्य जनपद हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, विनोबा भावे जयंती कब मनाई गई है? तो विनोबा भावे जयंती हाल ही में मनाई गई है। ये मनाई गई है ग्यारह सितंबर को। कब? ग्यारह सितंबर को विनोबा भावे की जयंती मनाई गई है। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया गया है? तो राष्ट्रीय वन शहीद दिवस, क्या वन शहीद दिवस, यानी कि जो लोग वही वनों के लिए शहीद हो गए, जिन्होंने वनों को बचाने के लिए अपनी जान दे दी, पर्यावरण के लिए अपनी जान दे दी, उनको पर्यावरण से इतना प्रेम था, उनकी याद में, उनकी स्मृति में प्रत्येक वर्ष ग्यारह सितंबर को राष्ट्रीय वन शहीद दिवस मनाया जाता है। कब? राष्ट्रीय वन शहीद दिवस मनाया जाता है। अब अगर बात करें यहाँ पर यह दिवस मनाया क्यों जाता है? तो जिन लोगों ने पर्यावरण और वनों के लिए यानी कि वनों को बचाने के लिए अपनी जान दे दी, उनकी याद में मनाया जाता है। साथ ही इस दिवस को मनाने का उद्देश्य लोगों को पर्यावरण और वनों के प्रति जागरूक करना भी है। क्या लोग पर्यावरण और वनों के प्रति जागरूक हों, यह भी इस दिवस इस दिवस का उद्देश्य है। आज की जो हमारी Current Affairs है पर पूरी होती है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Safalta Ka Adda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि सब्सक्राइब करने से आपको क्या फ़ायदा होगा, जो भी हमारी नई क्लास आएगी, जो भी नई सबसे पहले वीडियो आएगी, उसका नोटिफिकेशन, उसकी सूचना सबसे पहले आपको मिलेगी, इसलिए सब्सक्राइब जरूर कर लें। क्लास अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको क्लास कैसी लगी, और जो भी आपके अन्य फ्रेंड, अन्य मित्र तैयारी कर रहे हैं या फिर कोई किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जहाँ पर आप चाहते हैं, क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें।